आज से 15 साल पहले की बात थी, साक्षरता चला करती थी गामों में साक्षरता पढ़ाने के लिए मुझे सरकार ने एक गाम में भेज़ दिया था कि आपको इस गाम के सभी व्यक्ति साक्षर करने हैं तो मैं उस गाम में सक्षरता के लिए चला गया, पढ़ने के लिए करीब 40 व्यक्तिव का वैच था उस वैच में 40 व्यक्ति बड़ी मुश्किल से आते थे पढ़ने के लिए जो व्यक्ति पढ़ने के लिए नहीं आता था उसको में घर जाके एक हाजमुला कप्पे किट आता था छोटा सा 25 पैसे का उसको दे दिया करता था वो बाग के दोड कर चलाया करता था तो उस टाइम की बात थी सब को मैंने हिंदी कंप्लीट कर दी थी इंगलिस पढ़ाने वाला था मैं इंगलिस मैंने स्टाइटिंग की ए फोर एपल वी फोर बैट सी फोर कैट डी फोर डॉग तब ही उनमें से एक आदमी खड़ा हुआ मास्टर जी हिंदी में पढ़ाओ हमें समझ नारी कुछ भी तो मैं इंगलिस इंगलिस ठोकें जा रहे हैं मैंने कहा चलो बाई एंदी में पढ़ा देंगे पढ़ाना स्टाइटिंग किया बिल्कुल सरल तरीके से एफोर अमर सिंग की बहूर बी फोर बल्ला की बहूर सी फोर चेत्राम की बहूर डी फोर दामुदर की बहूर इसी तरीका से मैंने ए से लगा कर जैड़ तक सभी ए बी सीडि कंपलीट करा दी थी मैंने उन लोगों से पूछा बताओ इस तरीके से मैंने जो आपको पढ़ायाै सबने याद किया सब को याद हो गया सब ने हाथ उपर खड़े करके का हाँ सब भी सब याद हो गया एक दख्ती को मैंने खड़ा किया खड़े हो जाओ क्या नाम है तुम्हारा साब मेरा नाम रामलाल है रामलाला अच्छा बताओ ये बोर्ड पे क्या लिखा है मैंने लिखा था, W बताओ, यensemble क्या है क्या गणी टांग ओपर कोई ए्रिया साथ क्या बखता है सई तरीके से बता मैंने सोचा कि अगान वाले तो मुझे मरवाएंगे कोई बोल रहा है, उपर को ठांग है कोई बोल रहा है, नीचे को ठांग है मैं उसी दिन किसी बहाना लेके में गाउन छुट्टी आ गया मेरे दूसरे दिनी वहाँ चेकिंग करने के लिए एश्डियम पहुंच गया एश्डियम बोला बताओ यहाँ जो मास्टर जी पढ़ाने आते थे आपको उसने पढ़ाया हाँ जी पढ़ाया साब पढ़ाया कहां तक पढ़ाया आपको सब एक साथ बोले हमको उन मास्टर ने जहां तक पढ़ाया है मुकेस की बहु की टांग उपर कुकरीं साब क्या कह रहे हो मुकेस की बहु की उपर कुटांग करीं मास्टर जी ने हाँ साव चलो मास्टर जी को बताते हैं ढोंगते हैं जाहिद ना को पढ़ावो छोड़ो साव एश्टियम आज तक मेरे पीछ पीछ डोलने में तो मिलना है जाहिद ना को पढ़ावो छोड़ो भाई दोस्तों मैंने